उत्तर प्रदेश की राजनीति में एक कहावत काफी ज्यादा जोरों पर है।
ज़्यादा खबरों के लिए सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाएँ।
कहावत आप सबने सुनी होगी, तुम डाल डाल तो मैं पात पात। दरअसल में यहां पे डाल डाल पे है बीजेपी, तो वहीं पात पात पे है विपक्ष यानी कि सपा। पूरा मामला क्या है आइए आपको बताते हैं। मामला है सरकारी नौकरियों में संविदा को लेकर। योगी सरकार ने एक प्रस्ताव जारी कर कहा है कि अगर व्यक्ति को सरकारी नौकरियों में काम करना है तो पहले उसे पांच साल के लिए संविदा पर काम करना होगा। यही नहीं रुकती ये बात, हर छह महीने में उस हर एक व्यक्ति का मूल्यांकन होगा, जो कि कार्यालय अध्यक्ष और विभागाध्यक्ष के साथ-साथ शासन के अधिकारी मिलकर करेंगे। यदि आपके अंक साठ प्रतिशत से नीचे रहते हैं तो आप सरकारी, कथित सरकारी नौकरी से वंचित रह जाएंगे। कथित यहां पे जरूरी इसलिए है क्योंकि हर एक व्यक्ति को उत्तर प्रदेश में तीस साल के बाद ही नौकरी मिलती है। उसके बाद पांच साल का संविदा काल, और उसमें भी अगर आप पास नहीं हो पाए तो आप अपने घर पे आराम फरमाइए। बेरोजगारी का आलम यह है कि जहां एक तरफ देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अपना जन्मदिन मनाने से पहले एक सप्ताह सेवा सप्ताह के तौर पे मना रहे हैं, तो वहीं ट्विटर पर berojgari divas धड़ल्ले से ट्रेंड हो रहा है। बेरोजगारी का यह आलम देखकर सत्ता पक्ष के पसीने तो जरूर छूट रहे होंगे, लेकिन वहीं अब बात करते हैं विपक्ष की, तो akhilesh yadav ने दो टूक कह दिया है कि यदि बेरोजगार व्यक्ति और नौजवान युवा उनकी सरकार बनाता है तो सबसे पहली कैबिनेट में वो ऐसे प्रस्तावों को पलट देंगे। यानी कि अब अगर गेंद देखी जाए तो वो सपा के पाले में है। बीजेपी इसका क्या काट निकालती है ये तो आने वाला समय बताएगा। लेकिन अब चलिए बात कर लेते हैं डाटा पर। दो हज़ार बीस के डाटा के हिसाब से जो शहरी बेरोजगारी दर थी वो मई के महीने में सोलह प्रतिशत से बढ़कर पच्चीस प्रतिशत से भी ज्यादा हो गई है। वहीं ग्रामीण की बात कर लें तो बाईस प्रतिशत से भी ज्यादा मई तक के आंकड़े बताते हैं कि बेरोजगारी दर है। वहीं जून, जुलाई और अगस्त और सितंबर के आंकड़े अभी तक आए नहीं हैं। सरकार के लिए काफी चर्चा का विषय है। पहले से ही उत्तर प्रदेश जैसे राज्य में नौकरियों की काफी ज्यादा किल्लत थी, ऊपर से ऐसे कानून शायद बेरोजगारों को बेमौत मारने के लिए काफी हैं। आज मीडिया में ये बातें नहीं हो रही। नेशनल मीडिया में सिर्फ और सिर्फ किसी ना किसी अभिनेत्री के ट्वीट को लेकर एक बखेड़ा खड़ा किया जा रहा है। बेरोजगार युवा जो कि इस शासन और इस सत्ता में जिस सत्ता को वो वापस लेकर आया, वो युवा आज बेरोजगार है। शायद बीजेपी ने आने से पहले यही वादा किया था कि वो युवाओं को नौकरी देगी, लेकिन ये कहीं ना कहीं एक खोखला वादा और एक जुमला ही साबित होता हुआ नजर आ रहा है। खैर जो भी हो, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। आप हमारा ये वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलें। या आप हमारा ये वीडियो हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। बेरोजगारों की आवाज दबनी नहीं चाहिए। ये कानून शायद किसी के लिए भी अच्छा नहीं होगा। यही वजह है कि हर व्यक्ति इस कानून के बारे में बात करना चाह रहा है। बाकी वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।